उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि पैनिक नह करें हाँ सावधान रहे सतर्क रहे मास्क उसका भरपुरूपयोग करें और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना इन बातों को हमें भूलना नहीं है अठारा लाख आइसोलेशन बेट्स है पांच लाख आकसीजन सपोर्टेड बेट्स है एक लाख चालिस हजार आइसीउ बेट्स है आइसीउ और नोन आइसीउ बेट्स को मिला दें तो नब्बे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी है आज देश में तीन हजार से ज्यादा पी एसे ऑकसीजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं चार लाख आउक्सीजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए है राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तैयार करने में सहायता की जा रही है उन्हें परियाप्त और टेस्टिंग किड्स भी मुहया कराई जा रही है साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाई का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हत्यार है और दूसरा दिया रहा है वैक्षिनेशन हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुई है बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्प्रूबल प्रोसेशिस सप्लाइचेन डिस्टिबूशन ट्रेडिंग आई टी सपोर्ट सिस्टिम सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साथ 16 जन्वरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामुहिक प्रयास और सामुहिक इच्छा शक्ति है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत पुर्व और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैंसे 61% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैंसे लगभग 90% लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारत्वासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम के द्रश्टी से महत्वपन राज्य जैसे गोवा उत्राखन हिमाचल जैसे राज्यों ने शत्त प्रतिशत सिंगल डोज वैक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाउं में जब शत्त प्रतिशत वैक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोश होता हैं यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिट्मेंट का और देश के सामान ने मानुवी के अनुशासत और विज्ञान में उनके विस्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डी ने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई शुरू से ही वैज्ञानिक सिद्धानतों वैज्ञानिक परामर्श और वैज्ञानिक पधति पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देश वासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही हैं लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्गता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी बैज्ञानिक सुझाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाएं पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को अपी मददगार भी साबिद हुए हैं भारत ने अपनी स्थिती परिस्थिती के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाओं पर ही अपने निर्णे लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही हैं विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैग्यानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वेक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैग्यानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभवों को देखते हुए आज कुछ निर्णन लिये गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्पस का तेओहार भी हैं तो मुझे लगा कि इस निर्णने को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों 15 साल से 18 साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वैक्सिनेशन प्रारब होगा 2022 में 3 जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता-पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन के द्रस्टी से सरकार ने निनने लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोज भी प्रारंब की जाए इसकी शुरुवात दोहजार बाइस में दस जनवरी सुमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य हैं इसको ध्यान में रखते हुए साथ वर्षे उपर की आयूके को मर्बिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्सिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियों मेरा एक आग्रह है कि अफ़ा भ्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देश वाच्चों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद